Hello everyone, welcome to my channel one vision MBBS। तो चलिए अपर लिम्ब का एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक हम आज पढ़ लेते हैं, कौन सा? Cubital Fossa के बारे में। ओके, Cubital Fossa के बारे में हम only in one page chart में ओनली थ्रू diagram सब कुछ पढ़ने वाले। ओके, इस वन पेज चार्ट से आप पूरा का पूरा cubital fossa अच्छी तरह से एग्जाम में लिख के आ सकोगे। ओके, और मैं जो आपको यहाँ पे बताऊंगा वो ही आपको एग्जाम में लिखना है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा cubital fossa. तो cubital fossa को हम छः पार्ट में पॉइंट छः पॉइंट में पढ़ने वाले हैं। ओके, कौन कौन सा? पहला पढ़ेंगे हम Features, बाद में देखेंगे हम Boundaries, then Roof देखेंगे, then Floor देखेंगे, Content देखेंगे और लास्ट में पढ़ेंगे हम उसकी Clinical के बारे में। ओके, वो तो आपको बोनस पॉइंट के लिए लिखना ही पड़ेगा। ओके, और अगर एग्जाम में पूछा गया तो आपको diagram भी ये तीन ही बनाने हैं। ओके, समझ गए आप? तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं cubital fossa. तो सबसे पहले हम देख लेते हैं cubital fossa है क्या, मतलब कि उसका Features देख लेते हैं। ओके, तो cubital fossa is a triangular hollow on front of the elbow, मतलब कि वो क्या है, एक ट्रायंगुलर होलो पार्ट है। कहाँ पे प्रेजेंट है? Front side of the hollow. Okay, sorry elbow. Okay, तो एल्बो की फ्रंट साइड पे प्रेजेंट है। ओके, और इसका कंपैरिजन किया जाता है किसके साथ? Popliteal fossa of in the lower limb. Okay, मतलब कि या तो फिर आप ये कहें कि popliteal fossa in lower limb, या फिर ये कहें cubital fossa in upper limb, दोनों सेम टू सेम चीज़ें हैं। ओके ओके, ये हो गई cubital fossa के Features, मतलब कि हम डेफिनेशन भी कह सकते हैं। ओके, नेक्स्ट पढ़ते हैं हम boundaries of cubital fossa. Okay, तो चलिए Boundaries में देखते हैं कि हमें Boundaries में क्या क्या देखना है। Cubital fossa को हमने देखा था ना कि वो क्या है, ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर है। ओके, तो मतलब कि एक ट्रायंगल है, तो ट्रायंगल में क्या होता है, दो बॉर्डर होती है और एक बेज होता है और एक एपेक्स होता है। ओके, तो ये चार चीज़ें पढ़नी है, दो Boundaries, बेज एंड एपेक्स। तो ये चार चीज़ें हम देख लेते हैं। ओके, तो, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि बेज। ओके, इसके बेज का फॉर्मेशन कैसे होता है। ओके, तो बेज देखिए, base is formed by imaginary line. Okay, imaginary line which join the Front of two epicondyle of humerus. Okay, मतलब कि ह्यूमरस के दोनों एपिकॉन्डाइल है ना, medial epicondyle and lateral epicondyle, उसको अगर हम फ्रंट साइड से एक इमेजिनरी लाइन से जोड़ दे, मीन्स के ज्वाइन कर दे, तो क्या फॉर्म करता है, बेस का फॉर्म करता है। Okay, and base directed towards upward. Okay, base directed upwards. Okay, तो चलिए बता देता हूँ मैं आपको, ये, ये रहा हमारा बेस। ओके, नेक्स्ट देखते हैं हम एपेक्स। अगर बेस होगा तो उसके बिल्कुल सामने की ओर क्या होगा, एपेक्स। तो देखिए ये है हमारा एपेक्स। ओके, नेक्स्ट है हमारी दोनों border, okay, lateral border and medial border. तो देखते हैं lateral border is from formed by the medial border of brachioradialis. Okay, okay, means के lateral border of cubital fossa is formed by the medial border of brachioradialis and the medial border of cubital fossa is formed by the lateral border of pronator teres. तो चलिए ये है हमारा प्रोनेटर टेरिस। ओके, तो अब देखिए एपेक्स में मैंने एक बात नहीं बताई कि एपेक्स का फॉर्मेशन कैसे होता है। तो एपेक्स का फॉर्मेशन होता है कि जो ब्रेकियोरेडियालिस है वो जो प्रोनेटर टेरिस को जहाँ पे क्रॉस करता है, okay, apex is directed downwards. Okay, means के डाउनवर्ड डायरेक्टेड होता है। ओके, और उसका फॉर्मेशन कैसे होता है कि जहाँ पे प्रोनेटर टेरिस को ब्रेकियोरेडियालिस क्रॉस करता है वहाँ पे एपेक्स ऑफ Cubital Fossa का फॉर्मेशन होता है। ओके, तो ये हो गई हमारी Cubital Fossa की Boundaries के बारे में। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं roof of cubital fossa. Okay, तो उसके लिए मैंने वो एक और diagram यहाँ पे बनाया हुआ है। Okay, roof of cubital fossa. तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि Roof, अगर देखिए Roof का मतलब क्या हुआ, छत हो गई ना। तो चलिए अब देख लेते हैं कि Roof में सबसे पहले तो हमें पता है कि सबसे पहले हमें ऊपर मिलेगी स्किन, स्किन को हटा देंगे, स्किन को हटा दी तो नीचे मिलेगा superficial fascia. Okay, superficial fascia को हटा देंगे तो क्या मिलेगा हमें, डीप फेशिया। ओके, और अगर डीप फेशिया को भी हटा दे तो उसके नीचे मिलेगा हमें बाइसिपिटल एपोन्यूरोसिस। ये वाला देखिए, ये ग्रीन वाला है ना, वो है हमारा बाइसिपिटल एपोन्यूरोसिस। देखिए मैं आपको, ये वाला है हमारा बाइसिपिटल एपोन्यूरोसिस। ओके, तो आपको पता चल गया Roof फॉर्मेशन। देखिए सबसे पहले स्किन, फिर सुपरफिशियल फेशिया, फिर आएगा हमारा डीप फेशिया, और डीप फेशिया को हटा देंगे तो हमें दिखेगा बाइसिपिटल एपोन्यूरोसिस। ओके, तो ये हो गई हमारे roof of cubital fossa.
तो देखिए Roof के जो स्ट्रक्चर लेयर्स है वो तो हमने पढ़ लिया, लेकिन जो हमारा सुपरफिशियल फेशिया है उस सुपरफिशियल फेशिया में कुछ Content भी है। ओके, मीन्स के उसमें कुछ स्ट्रक्चर है जिसको हमें Roof जब हम बताएंगे तब उसको बताना पड़ेगा। तो कौन-कौन से स्ट्रक्चर है जो सुपरफिशियल फेशिया में आते हैं? तो सबसे पहला है हमारा मीडियन क्यूबाइटल वेन। ओके, तो देखिए मीडियल क्यूबाइटल वेन ये वाली अगर आपको पता होगा तो मीडियल क्यूबाइटल वेन है वो क्या करती है, वो कनेक्ट करती है basilic vein and cephalic vein को। ओके, तो चलिए मीडियल क्यूबाइटल वेन ये हो गई हमारी। अभी तो हमने देख लिया कि किसको कनेक्ट करती है, basilic vein and cephalic vein. Okay, तो इसका मतलब ये भी होगा ना कि बेसिलिक एंड सिफिलिक वेन भी सुपरफिशियल फेशिया का कंटेन होगा। ओके, नेक्स्ट वन है हमारी, यहाँ पे दो नर्व्स भी देखनी है हमें, कौन कौन सी, lateral cutaneous nerve of forearm and medial cutaneous nerve of forearm. Okay, कौन कौन सी, lateral cutaneous nerve of forearm and medial cutaneous nerve of forearm. Okay, तो ये हो गई हमारी सुपरफिशियल फेशिया के Content, कौन कौन से, cephalic vein, basilic vein, medial cubital vein जो इन दोनों को कनेक्ट करती है, then lateral cutaneous nerve of forearm and medial cutaneous nerve of forearm. Okay, तो ये हो गया। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो सिफिलिक वेन है उसके अलोंग कौन सी नर्व है, उसके अलोंग है हमारी lateral cutaneous nerve of forearm, and जो बेसिलिक वेन है उसके अलोंग होगी हमारी medial cutaneous nerve of forearm. Okay, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में कभी एमसीक्यू में या फिर वाइवा में भी पूछा जाता है। देखिए तो ये है हमारा, देखिए मैंने ये ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर बनाया है, ये है हमारा cubital fossa. ओके, अब जाते हैं, अब देखिए हमने Boundaries देख ली, Roof देख ली, अब जाते हैं हम Floor की ओर। ओके, तो floor is formed by brachioradialis and supinator. Okay, तो दो मसल से बनता है Floor हमारा, ब्रेकियोरेडियालिस एंड सुपाइनेटर। अब देखिए सुपाइनेटर के बारे में देखते हैं कि supinator surround the upper part of radius, मतलब कि रेडियस का जो अपर पार्ट है उसके अराउंड होता है हमारा सुपाइनेटर मसल जो cubital fossa के Floor को फॉर्म करता है। ओके, नेक्स्ट है हमारा next and important point for cubital fossa, वो है हमारा Content. ओके, और Content को याद रखने के लिए मैंने यहाँ पे न्यूमोनिक्स भी दिया है आपको, MBBR। ओके, तो ये है हमारा MBBR जो हमें Content बता है, बताता है medial to lateral. Okay, तो अगर मीडियल टू लेटरल Content देखना है तो हमें याद रखना होगा M B B R. Okay, तो यहाँ पे एम का मतलब है हमारी median nerve, बी का मतलब है हमारी brachial Artery, फिर बी का मतलब है हमारा बाइसेप्स टेंडन एंड आर का मतलब है हमारी radial nerve. Okay, median nerve, brachial artery, biceps tendon and radial nerve. Okay, तो ये हो गया हमारा Content. ओके, तो चलिए अब diagram से पढ़ लेते हैं कि diagram में किस तरह से Content दिया है। ओके, चलिए पहला है हमारा, देखिए ये मीडियल साइड, ये लेटरल, ये सुपीरियर और ये है हमारा इंफीरियर। तो सबसे पहले देख लीजिए ये है हमारा medial epicondyle. Okay, medial epicondyle मतलब पता चल गया ना, ये मीडियल साइड होगी। ओके, तो देखिए सबसे पहला मीडियल साइड कौन सा था हमारा, हमारा था median nerve. तो चलिए median nerve, मीडियल साइड पे सबसे पहला स्ट्रक्चर ये है हमारी median nerve. फिर बी का मतलब brachial Artery, तो चलिए ये है हमारी, उसके भी लेटरल जाएंगे तो मिलेगी हमारी brachial Artery. देखिए फिर अगर brachial Artery के हम लेटरल की साइड जाए तो कौन सा है, बी हमारा, बी का मतलब बाइसेप्स टेंडन। ओके, तो चलिए मैं बाइसेप टेंडन भी बता देता हूँ। देखिए ये है हमारा बाइसेप टेंडन, मतलब आप कह सकते हैं biceps aponeurosis. Okay, bicipital aponeurosis. और उसके भी लेटरल जाएंगे तो हमें मिलेगा हमारी radial nerve. तो ये है हमारी radial nerve. तो this is the content of cubital fossa. Okay, तो अब, अब हम देखते हैं सभी के सभी जो Content है उसके बारे में कि वो cubital fossa में उसके Features कौन कौन से। ओके, तो सबसे पहले हम देखते हैं हमारी median nerve के बारे में। ओके, तो median nerve आगे जाके ब्रांच देती है। ओके, आपको पता होगा कि median nerve किस किस को सप्लाई करती है। तो median nerve cubital fossa में पामारिस लॉन्गस को सप्लाई करती है, फ्लेक्सर कार्पी रेडियालिस को सप्लाई करती है, उसके बाद फ्लेक्सर डिजिटोरम सुपरफिशियलिस को सप्लाई करती है। ओके, तो इन तीन मसल को सप्लाई करती है। कौन कौन सा, फ्लेक्सर कार्पी रेडियालिस, चलिए यहाँ पे लिख देता हूँ, flexor carpi radialis, palmaris longus and हमारा होगा flexor digitorum radialis, flexor digitorum superficialis. Okay, sorry नहीं रेडियालिस नहीं, सुपरफिशियलिस। ओके, तो इन तीन मसल को सप्लाई करेगी और उसके बाद उसको सप्लाई करने के बाद वो क्या करती है, cubital fossa को लीव करती है। तो वो लीव भी कैसे करती है, it leaves cubital fossa by passing between Deep and superficial head of pronator teres. Okay, means के medial nerve leaves the cubital fossa after supplying the flexor carpi radialis, palmaris longus and flexor digitorum superficialis between deep and superficial head of pronator teres. Okay, तो ये हो गया हमारे median nerve के बारे में। नेक्स्ट होगा हमारे बी मतलब brachial Artery. ओके, तो brachial Artery वो स्टार्ट होती है, वो स्टार्ट हमने देखा था ना कहाँ से होती है, वो स्टार्ट होती है हमारी टेरिस माइनर के लोअर बॉर्डर से, और वो cubital fossa में टर्मिनेट होती है। ओके, और टर्मिनेट भी किसमें होती है, दो आर्टरी में डिवाइड होके। ओके, कौन कौन सी दो आर्टरी, फर्स्ट एक होगी हमारी radial Artery और दूसरी होगी हमारी अल्नार आर्टरी। ओके, तो चलिए बता देता हूँ, ये है हमारी radial Artery जो रेडियस के साइड होगी, और ये है हमारी अल्नार आर्टरी जो अल्ना के साइड होगी। ओके, तो brachial artery terminate into the cubital fossa into radial artery and ulnar artery. Okay, ये हो गया हमारे रेडियल सॉरी brachial Artery के बारे में। ओके, तो brachial Artery में भी अब हम देखते हैं radial Artery के बारे में कि उसके features कौन से हैं cubital fossa में। ओके, तो जो radial Artery है वो क्या करता है, एक ब्रांच देती है। ओके, कौन सी ब्रांच देती है, रेडियल रिकरेंट ब्रांच। ओके, कौन सी, यहाँ पे लिख ही देता हूँ मैं आपको शॉर्ट में, रेडियल रिकरेंट ब्रांच। ओके, वो क्या करती है, वो एनास्टोमोसिस करती है। ओके, वो हम देखेंगे जब हम एल्बो के अराउंड एनास्टोमोसिस देखेंगे तब। ओके, कौन सी हमारी radial Artery की ब्रांच है, radial recurrent branch. Next one है हमारी अल्नार आर्टरी, तो अल्नार आर्टरी भी यहाँ पे ब्रांच देगी। ओके, तो अल्नार आर्टरी यहाँ पे कौन सी ब्रांच देगी, anterior ulnar recurrent branch and posterior ulnar recurrent branch and also interosseous, okay, also posterior interosseous artery. Okay, तो ये तीन ब्रांच देती है। कौन सी, अल्नार आर्टरी, कौन सी, anterior ulnar recurrent branch, posterior ulnar recurrent branch and posterior interosseous artery. और पोस्टीरियर इंट्रोसियस आर्टरी की भी एक ब्रांच होगी, कौन सी हमारी, वो होगी हमारी interosseous recurrent branch. Okay, interosseous recurrent branch. तो ये होगी हमारी radial artery and ulnar artery के बारे में, जो किसकी ब्रांच है, brachial Artery की। ओके, नेक्स्ट Content कौन सा था हमारा, बाइसेप्स टेंडन। ओके, तो उसके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं लिखना है, आपको यही लिखना है कि ये उसका Content है। Okay, and next one is the radial artery. Okay, तो radial Artery के बारे में यहाँ पे आपको लिखना होगा कि जो radial Artery है वो cubital fossa में एक ब्रांच देती है। ओके, कौन सी दे branch? Posterior intros sorry posterior interosseous nerve. Okay, posterior interosseous nerve, या फिर आप कह सकते हैं deep branch of radial nerve. Okay, कौन सी? पोस्टीरियर इंट्रोसियस नर्व, या फिर कह सकते हैं आप deep branch of radial nerve. और दूसरी भी ब्रांच देती है कौन सी? Superficial branch. ओके, कौन सी? Superficial branch. देखिए मैं आपको बता देता हूँ, ये हमारी deep branch of radial nerve, या फिर कह सकते हैं posterior interosseous nerve, and second one is the superficial branch of radial nerve. Okay, तो ये है हमारी superficial branch of radial nerve. Okay, sorry ये यहाँ पे radial nerve आर्टरी होगी। ओके, ये आप देख लेना radial Artery, और ये है हमारी superficial branch of radial nerve. अब देखिए यहाँ पे जो पोस्टीरियर इंट्रोसियस नर्व है, या फिर आप कह सकते हैं deep branch of radial nerve है, वो क्या करती है? वो cubital fossa को लीव करती है after piercing the supinator muscle. तो ये है हमारा supinator muscle. Okay, posterior interosseous nerve leaves the cubital fossa after piercing the supinator muscle. Okay, तो ये this is the all about of content of cubital fossa. Next and last one is the clinical of cubital fossa. Okay, तो Clinical में हमें सिर्फ तीन ही पॉइंट देखने हैं। कौन सा? एक तो होगा मीडियल क्यूबाइटल वेन के बारे में, नेक्स्ट पढ़ेंगे हम brachial Artery, और फिर हम देखेंगे कि जो फ्रैक्चर होता है हमारी बॉडी में उसमें किस किस तरह से cubital fossa हेल्पफुल है। ओके, तो जो मीडियल क्यूबाइटल वेन है वो किसके लिए इंपॉर्टेंट है? For important for the intravenous injection. Okay, तो इंट्रावीनस इंजेक्शन अगर देना होगा तो ज़्यादातर वो कहाँ पे देते हैं? मीडियल क्यूबाइटल वेन में। और जो कार्डियक कैथेटर हमारी बॉडी में डालते हैं किसके लिए? कि हमारे जो हार्ट है उसकी जो वेरियस चैम्बर है वहाँ से अगर ब्लड कलेक्ट करना है, ब्लड सैंपल कलेक्ट करना है, तो कैथेटर कहाँ से डालते हैं? मीडियल क्यूबाइटल वेन से। ओके, कार्डियक कैथेटर डालते हैं। ओके, तो ये हो गया हमारी Clinical का पॉइंट। नेक्स्ट वन है जो brachial Artery है वो इंपॉर्टेंट है for the blood pressure recorder. Okay, अगर आपको पल्स का पाल्पेशन करना है तो यूनिवर्सली कहाँ से करते हैं? brachial Artery से ही करते हैं ज़्यादातर। Okay, and the next and last clinical important is a fracture around the elbow joint. Okay, अगर एल्बो जॉइंट के अराउंड फ्रैक्चर होगा तो cubital fossa भी फ्रैक्चर की पोजीशन देख जानने के लिए इम्पोर्टेंट बन जाएगा। ओके, एग्जाम्पल से हम देखेंगे तो supracondylar fracture of humerus. Okay, तो सुप्राकॉन्डाइलर फ्रैक्चर ऑफ ह्यूमरस में इसकी जो पोजीशन होगी cubital fossa की वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगी। ओके, तो this is the all about of cubital fossa. अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे इस वीडियो को और अपने दोस्तों के साथ share भी करें। Thank you everyone, thank you for watching this video and keep watching.